सबको जय यीशु की। Sunday password to the word इस शीर्षक के अंतर्गत प्रति इतवार की पूजन पद्धति में भाग लेते हुए ईश्वर का वचन सुनने के लिए, समझने के लिए, उन वचनों पर विश्वास करते हुए उन वचनों के अनुरूप जीवन बिताने की शक्ति सामर्थ्य मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। और आज चालीसे का चौथा इतवार की पूजन पद्धति में हम सभी भाग लेते हुए प्रभु का वचन को सुनने वाले हैं। आज मुख्य रूप से हम लोग पिता परमेश्वर हम सभी मानव जाति को लेकर क्या सोच रखते हैं, इस बात को हम लोग जानें, इस बात को समझें और इस बात को अनुभव करते हुए उस प्रभु के प्रेम में आगे बढ़ें। प्रभु का वचन आज के दिन में हम सबों के सम्मुख रखता है। पहले पार्ट में और दूसरे पार्ट में और सुसमाचार के माध्यम से ईश्वर यह चाहता है, उनकी योजना समस्त मानव जाति के लिए यह है कि समस्त मानव जाति बच जाए, समस्त मानव जाति मुक्ति प्राप्त करें, समस्त मानव जाति उद्धार प्राप्त करें। और ये कैसे संभव होगा? ये सिर्फ और सिर्फ उसके परम प्रिय पुत्र, हम सबों के मुक्तिदाता यीशु मसीह के द्वारा यह संभव होगा। और यही बात को आज के सुसमाचार के द्वारा हम सबों के सम्मुख प्रस्तुत किया गया है। मुक्ति यीशु के द्वारा संभव है और मुक्ति प्रदान करने के लिए ईश्वर ने अपने पुत्र यीशु को हम सबों के लिए इस धरती पर भेजा। तो आज के दिन में हम प्रभु का वचनों को अलग-अलग बिंदुओं के माध्यम से समझने की चेष्टा करें। सबसे पहले पहला बिंदु है हम सबों के लिए मनन चिंतन करने के लिए, ईश्वर ने संसार को अपने प्रेम का प्रमाण दिया। ईश्वर प्रेम है और वो प्रेमी ईश्वर प्रेम करता है। प्रेम उसका स्वभाव है, प्रेम उसकी पहचान है, प्रेम उसका नाम है और वह प्रेम करने वाला वो ईश्वर सबसे प्रेम करता है। उसने केवल कहा नहीं मैं तुमसे प्यार करता हूँ। हालांकि इस बात को बहुत बार हम लोग पढ़ते हैं बाइबल में, जहां ईश्वर खुद ही इस बात का ऐलान करता है, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तुम मेरी दृष्टि में मूल्यवान हो, तुम मेरी दृष्टि में महत्व रखते हो और मैं तुमसे प्यार करता हूँ। हम लोग प्रभु का वचन बार-बार पढ़ते हैं। प्रभु ने ना केवल शब्दों से कहा कि प्यार, वो हमसे प्यार करता है, बल्कि प्रभु ने प्रेम का प्रमाण हम सबों के सम्मुख रखा है। कैसे? उसने अपने पुत्र यीशु मसीह को इस धरती पर मनुष्य के मुक्ति के लिए मुक्तिदाता के रूप में भेजा। प्रभु ने अपना प्रेम का प्रमाण, सबूत हम सबों के सम्मुख रखा। इस प्रकार से उस महान, अपार, असीम, अनंत प्यार को हम सबों के प्रति उस ईश्वर ने व्यक्त किया है, प्रकट किया है। इसलिए इस बात को जानना, इस बात को मानना, इस बात को मानते हुए ईश्वर को धन्यवाद देते हुए उस प्यार को ग्रहण करना और अनुभव करना हम सबों के लिए बहुत ही आवश्यक है, बहुत ही ज़रूरी है। आज का दूसरा बिंदु है मनन चिंतन करने के लिए, यीशु में विश्वास करने वाला अनंत जीवन पाएगा। ईश्वर ने हम सबों को मुक्ति प्रदान करने के लिए सब कुछ किया। स्वर्गीय सिंहासन छोड़ के इस धरती पर आना, मनुष्य बनना, दास का रूप धारण करना, मनुष्य के पाप की सजा को अपने ऊपर लेना, उस अपमान निंदा सहना, उस उपहास को सहना, कोड़ों की मार खाना, बारी क्रूस को उठाना, कलवार की यात्रा करना, तीन खीलों के बीच में क्रूसित होकर तड़प तड़प के मरना, और ये सब ईश्वर ने बड़े कार्य ईश्वर ने किए। हम लोगों को क्या करना है? हम लोगों को एकमात्र कार्य करना है। वो का, क्या कार्य है? सिर्फ और सिर्फ हमें प्रभु यीशु मसीह में विश्वास करना है। यीशु मसीह का प्रायश्चित का फल मुक्ति प्राप्त करने के लिए हमें यीशु में विश्वास करना है। और यही काम हम लोगों से नहीं होता। हम लोग सबूत मांगते हैं, अलग-अलग प्रकार के प्रमाण मांगते हैं। यद्यपि ईश्वर ने अपना प्रमाण दिया है, तब भी मनुष्य हठधर्मी है, अपने हृदय कठोर बना लेता है। इसलिए ईश्वर के द्वारा प्रस्तुत किया हुआ प्रमाण हमें दिखाई नहीं देता और विश्वास हम नहीं कर पाते। बाइबल की कोई बात है, हमें सबूत चाहिए, ये बात कहाँ लिखी है, यहाँ बात ये कहाँ पर बताया गया है। हम अक्सर सवाल करते हैं। प्रभु में विश्वास करने में हम लोग, हम लोगों के लिए सबूत चाहिए। और प्रभु का वचन कहता है, जो प्रभु यीशु मसीह में विश्वास करता है उसे मुक्ति प्राप्त है। तीसरा बिंदु आज के दिन में मनन चिंतन करने के लिए, ईश्वरीय योजना संसार प्रभु यीशु द्वारा मुक्ति पाए। ईश्वर की योजना है संसार प्रभु यीशु के द्वारा मुक्ति पाए, ये ईश्वर की योजना। इसीलिए ईश्वर ने अपने पुत्र को इस धरती पर भेजा, आकाश के नीचे धरती के ऊपर समस्त मानव जाति के लिए मुक्ति प्राप्त करने के लिए दूसरा कोई नाम नहीं दिया गया है जिसके द्वारा हमें मुक्ति मिल सकती है। सिर्फ और सिर्फ प्रभु यीशु मसीह का नाम दिया गया है, जिससे जो कोई भी उसमें विश्वास करे उन्हें अनंत जीवन मिले, उनका सर्वनाश ना हो। और यह ईश्वर की योजना है। इस योजना के तहत ईश्वर ने इस धरती पर अपने पुत्र यीशु को भेजा है। चौथा बिंदु है आज के दिन में मनन चिंतन करने के लिए, मनुष्य ज्योति के अपेक्षा अंधकार अधिक पसंद करता है। मनुष्य ज्योति के अपेक्षा अंधकार अधिक पसंद करता है, इसलिए अंधकार में रहते हुए वह अपने मनमाना आचरण कर सकता है, अपने तमाम प्रकार की गलतियों को छिपा के रख सकता है, अंधकार से संचालित कार्यों को कर सकता है जिसमें उसके उसे क्षणभंगुर आनंद मिलता है। इसलिए ज्योति को उसने पसंद इसलिए नहीं किया, ज्योति से उसके कर्म प्रकाशित होंगे, लो, लोगों को दिखाई देंगे और वो प्र, प्रकट हो जाएगा कि किस प्रकार का व्यक्ति है। इसलिए इंसान ने क्या किया, ज्योति के अपेक्षा अंधकार को अधिक पसंद किया, क्योंकि इंसान अंधकार से संचालित था। और ये बात हमें जानते हुए हमें देखना है कि मैं कहाँ पर हूँ। अगर मैं अंधकार में हूँ, प्रभु के उस अद्भुत ज्योति में प्रभु हमें बुलाता है, क्योंकि जीवन उस ज्योति में है। अंधकार में कोई भी पौधा तक पनप नहीं सकता। इसलिए प्रभु के ज्योति में रहने के लिए, जीने के लिए प्रभु हमें बुलाता है। अगला बिंदु है मनन चिंतन करने के लिए, ईश्वर ने दया दिखाते हुए हमें बचा लिया है। ये हम अपने अपने मेहनत से, अपने पुण्य से, अपने पवित्रता से हम नहीं बचे हैं। ईश्वर ने हम पर दया की है। इस बात को हमें याद रखना है। अगर हम बचे हैं, ईश्वर की दया से हम बचे हैं, ईश्वर के प्रेम से हम बचे हैं। अन्यथा ईश्वर हमें हर हमारी गलती के लिए, अपराध के लिए सजा देने वाले होते। कौन बच सकता है? ईश्वर के सामने हम सब के सब दोषी हैं। प्रभु इस दुनिया में दोषी ठहराने नहीं आया, दोष लगाने नहीं आया। अगर ईश्वर हम पर दोष लगाते, हम में से कोई भी व्यक्ति नहीं बच सकता, क्योंकि हम सबके सब दोषी हैं, सबके सब गुनहगार हैं, सबके सब सब अपराधी हैं। इसलिए ईश्वर हम पर दोष नहीं लगाता, बल्कि वह हमें क्षमा करता है, माफ करता है, दया दिखाता है। उसके दया से हम सभी बचे हैं। इस बात को हमें जानना, इस बात को अनुभव करना बहुत ही जरूरी है। अगला बिंदु है मनन चिंतन करने के लिए हमें दिया गया है, ईश्वर में भरोसा करें, यीशु में विश्वास करें और सब कुछ संभव होगा। ईश्वर पर भरोसा रखें, यीशु पर विश्वास रखें, सब कुछ संभव होगा। जो संभव नहीं लगता वो भी संभव होगा, क्योंकि प्रभु दयालु है, प्रभु सहनशील है, प्रभु प्रेममय है, प्रभु अत्यंत दया से द्रवित होने वाला ईश्वर है। इसलिए उस पर भरोसा रखेंगे, प्रभु प्रभु पर विश्वास रखेंगे, सब कुछ संभव होगा। हमें एक बात के लिए लगता भी होगा सब कुछ खत्म है, तब भी खत्म नहीं होगा। वो ईश्वर एक नई शुरुआत करने का मौका देगा, एक नए सवेरा हमारे जीवन में जगाएगा। इसलिए प्रभु पर भरोसा रखें, प्रभु पर विश्वास रखें। इस प्रकार से प्रभु का वचन आज के दिन में हम सबों को बुलाता है प्रभु के उन वचनों पर मनन चिंतन करने के लिए। हम सबों से प्यार करने वाला वो ईश्वर, दया दिखाने वाला वो ईश्वर, तरस खाने वाला वो ईश्वर आज भी तैयार है हम सबों के प्रति अपना प्यार प्रकट करने के लिए, हमें बचाने के लिए, हमें फिर एक बार नई शुरुआत करने का एक मौका देने के लिए वो तैयार हैं चालीसा की इस अवधि में। आइए भाइयों बहनों, हम प्रभु के पास जाएं, चाहे जो कुछ भी हुआ हो हमारी ज़िंदगी में, कोई बात नहीं। प्रभु दोष लगाने के लिए नहीं आया, दोषी ठहराने के लिए नहीं आया, वो बचाने के लिए आया, वो जीवन देने के लिए आया। उस प्रभु के पास जाएं, अपने पापों को कबूल करें, स्वीकार करें, प्रभु से कहें, प्रभु मैं पापी हूँ, मुझ पापी पर दया कर, मुझे तेरी ज़रूरत है, मुझे बचा लीजिए, मैं बचना चाहता हूँ, मैं जीना चाहता हूँ, अनंत जीवन का सुख चाहता हूँ, प्रभु मुझ पर रहम कर, मुझ पर तरस का। हम प्रभु से प्रार्थना करें और वो प्रभु निश्चित रूप से हमें माफ़ करेगा, हमें क्षमा करेगा और हमें जीवन देगा। बहुतायत का, आनंद का, खुशी का, शांति का, क्षमा का जीवन वो हमें देगा। वही उसी जीवन को ग्रहण करें, उसी को एक दूसरे के साथ बांटें और प्रभु में जिएं। वही प्रभु हमारी मदद करें। आमीन।